हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने ही चैनल Fantasy Buzz पे। हम यहाँ बात करेंगे मुंबई और पंजाब के बीच में जो आज का आईपीएल का मुकाबला खेला जाएगा, इसके बारे में फुल प्रीव्यू आपके सामने लेकर आए हैं। एक चीज़ इंपॉर्टेंट है, आफ्टर टॉस की सारी अपडेट और इस वीडियो के बाद जो भी न्यूज़ आएगा वो सब हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर देते हैं। तो यदि अगर अभी तक आप टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो टेलीग्राम चैनल से जुड़ जाइएगा, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और इस वीडियो के कॉमेंट सेक्शन में दे दिया गया है सबसे पहले कमेंट में। दोस्तों पिच रिपोर्ट की बात करें तो एमसीए क्रिकेट स्टेडियम पुणे का ये ग्राउंड है, जहां पर हिस्टोरिकली अगर मैं आपको बताऊं तो एक प्योर बैलेंस्ड विकेट, थोड़ा सा एडवांटेज रहता है बल्लेबाजों को, और स्पिन डिपार्टमेंट से और पेस डिपार्टमेंट से भी बात करें तो ऑलमोस्ट इक्वल सपोर्ट रहता था। ये बात है हिस्टोरिकल, यानी कि हिस्ट्री की ये बात है, हिस्ट्री में ये पिच, ये पिच ऐसा था। लेकिन अभी इस टूर्नामेंट में क्या हुआ है, चार मुकाबले खेले गए तो ऑलमोस्ट ये पिच ने ऐसा बिहेव किया है कि slight advantage for batsman and slight advantage for fast bowler. Spin के लिए कुछ खास था नहीं, लेकिन हिस्ट्री में अगर हम हिस्ट्री उठा के देखें तो यहाँ पे स्पिन भी अच्छा करते थे, बट अभी स्पिन ने अच्छा नहीं किया, सिर्फ और सिर्फ ग्यारह विकेट लिया और पेसर्स ने बत्तीस विकेट। बाकी आप देख सकते हैं यहाँ पे दो सौ दस और एक सौ इकहत्तर चेज नहीं हो पाया था, एक सौ इकसठ और एक सौ इक्यावन चेज हो गया था। बट यहाँ पे आप देखेंगे हिस्टोरिकली तो यहाँ पे चेज भी हुए हैं, इवन दो सौ यहाँ पे जो ग्यारह बना था, एक सौ अट्ठानवे भी बना था। तो ये है, बल्लेबाज यदि टिक के खेलना चाहे तो खेल सकता है, ऐसा ख़राब विकेट नहीं है, लेकिन अगर बल्लेबाज अपनी गलती करता है तो वो फिर हम कुछ कर नहीं सकते, ठीक है। तो कुल मिला के ओवरऑल बैलेंस विकेट, थोड़ा सा एडवांटेज रहेगा बल्लेबाजों के लिए, थोड़ा सा फास्ट बॉलर के लिए। स्पिन अच्छा रहता था लेकिन अभी तक कुछ खास नहीं कर पाए, तो मेन स्पिनर को लेके चलिएगा, वो चीज़ है ध्यान रखना। बाकी हेड टू हेड की बात करें, सत्ताईस मुकाबले खेले गए, पंजाब ने तेरह, मुंबई ने चौदह जीते हैं। मुंबई इंडियंस की बात करें, चेन्नई ने तो अपना एक मुकाबला जीत लिया, क्या ये जीत पाएंगे? क्योंकि इनकी टीम में अभी तक चार मुकाबले खेले हैं, चारों ही हारे हैं। इनकी टीम में चेंज हो सकता है, उनादकट और बासिल थम्पी में से ये लोग एक को खिलाएंगे और हो सकता है टिमल मिल्स की वापसी हो जाए और रमनदीप सिंह जिनको लास्ट मैच में इन्होंने खिलाया, हो सकता है इनकी जगह पे ये एक एक्स्ट्रा बॉलर खिलाए, क्योंकि अगर ये रमनदीप सिंह को फिर से खिलाते हैं तो इनके पास दिक्कत क्या होगी, इन्होंने चार बॉलर को खिलाया था तो फिर पाँचवें बॉलर के रूप में पोलार्ड और ब्रेविस थे, तो फिर से ये अगर ऐसा करते तो फिर पोलार्ड की इंपॉर्टेंस बढ़ जाएगी। अदरवाइज़ ये लोग, जैसे मैंने आपको बोला कि यहाँ पे उनादकट और बासिल थम्पी में से किसी एक को खिला के रमनदीप की जगह पे किसी एक्स्ट्रा बॉलर को खिलाएंगे तो हो सकता है पोलार्ड के ओवर फिर कट जाए, और अगर आ, मतलब पोलार्ड के ओवर उतने ना मिले, और अगर ये इनकी टीम टीमल में इसको खिलाती तो वो डेथ में भी आएंगे और स्टार्टिंग के ओवर्स बुमराह और उनादकट और थम्पी जो भी खेले वो कराएंगे और डेथ में फिर उनादकट नहीं आएंगे यदि टीमल मिल्स खेलेंगे तो, ठीक है। तो ये चीज़ इनका बॉलिंग का ध्यान रखना कि कौन कैसे कब पोलार्ड को बॉलिंग मिलेगी और कब नहीं मिलेगी, ठीक है। कौन ओवर करा रहा है पूरे वो मैंने आपको बता ही दिया। यहाँ पे इनके टीम के आप स्टैट्स देख सकते हैं, यदि कोई भी न्यू प्लेयर खेलेगा तो आपको यहाँ पे उनके स्टैट्स देखने मिल जाएंगे और फिर आप डिसाइड कर सकते हैं कि आपको उसको अपनी टीम में लेना है कि नहीं। यदि यार आप लोग टेलीग्राम से नहीं जुड़े तो वहाँ जुड़ जाना, क्योंकि वहाँ पे मैं आपको आफ्टर अपडो आफ्टर टॉस सारी अपडेट दे देता हूँ।
पंजाब की टीम चार में से दो जीती है, दो हारी है। इनकी टीम की अगर हम बात करें तो मुझे नहीं लगता कोई चेंज होना चाहिए। एक चेंज हो सकता है, ओडेन स्मिथ की जगह ये बैनी हॉवेल को या ऋषि धवन को खिला सकते हैं। अदरवाइज इनकी टीम ठीक ठाक है, इनके चार टॉप के अच्छे बल्लेबाज हैं। उसके बाद रबाडा, राहुल चहर, अर्शदीप सिंह इनके मेन बॉलर्स। उसके अलावा ओडेन स्मिथ भी अच्छे हैं, लेकिन यही है कि इनका दिक्कत हो जाता है, ये अभी उतनी अच्छी फॉर्म में नहीं चल रहे हैं। और इनका जो मेन बॉलर है अर्शदीप, राहुल चहर, रबाडा, ये लोग चार चार ओवर डालेंगे। वैभव अरोड़ा, ओडेन स्मिथ, ये लोग के ओवर कट सकते हैं और जो कटेंगे ओवर वो लिविंगस्टोन के खाते में जाएंगे। इनके जो डेथ बॉलर जनरली रबाडा और अर्शदीप ही आते हैं। लास्ट मैच में डिफेंड करते हुए ओडेन स्मिथ को भेज दिया था, बट वो उतनी जल्दी डेथ में नहीं आते जब तक इनमें से किसी का दिन खराब ना हो। तो मोस्ट प्रोबेबली रबाडा और अर्शदीप ही आएंगे और वैभव अरोड़ा स्टार्टिंग में आते हैं, रबाडा और अर्शदीप में से कोई एक आता है, ठीक है। इनके मोस्ट ऑफ द ओवर कौन डालता है वो भी मैंने आपको बता दिए। इसके अलावा इनकी टीम में कुछ भी चेंज होगा आप इनका भी स्टैट्स देख सकते हैं। यदि कोई न्यू प्लेयर खेलेगा तो आप यहाँ पे उस प्लेयर का स्टैट्स देख सकते हैं, फिर डिसाइड कर सकते हैं कि आपको उसको अपनी टीम में लेना है या नहीं लेना है। फाइनल अपडेट आपको टेलीग्राम पे दिया जाएगा, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के कमेंट सेक्शन में है, जुड़ जाइएगा। दोस्तों बात करें हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड की, तो हेड टू हेड मतलब जब दोनों टीमें आपस में खेलती है तब प्लेयर वाइज रिकॉर्ड कैसा है, और वेन्यू पे यानी कि जब वो प्लेयर इस पिच पे खेलता है इस ग्राउंड पे तो कैसा रिकॉर्ड रखता है। सबसे पहले मुंबई इंडियंस टीम की बात करेंगे जिसमें रोहित शर्मा चौंतीस का एवरेज हेड टू हेड में, वेन्यू पे तैंतालीस का एवरेज है। सूर्य कुमार यादव बीस का एवरेज हेड टू हेड में, वेन्यू पे बासठ का एवरेज है। ईशान किशन का उतना कुछ खास नहीं है, अठारह अठारह का एवरेज है हेड टू हेड और वेन्यू पे, ठीक है। उसके बाद यहाँ से तिलक वर्मा ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं है। पोलार्ड तेईस मैच में इकतालीस का एवरेज है और सात विकेट है, वेन्यू पे चार मैच में पच्चीस का एवरेज है और जीरो विकेट है। इसके अलावा टीमल मिल्स ये लोग ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं है, एक मैच में दो विकेट है। बुमराह के चौदह मैच में उन्नीस विकेट हेड टू हेड में, वेन्यू पे पाँच मैच में तीन विकेट है। इसी तरीके से आप देख सकते हैं उनादकट का ग्यारह में छः और वेन्यू पे सात में नौ। कुछ खास रिकॉर्ड्स है नहीं जो हम देखें या फिर उसको कुछ एनालाइज करें, ठीक है। बाकी आप पढ़ सकते हैं। बेस्टो ने ज़्यादा मुकाबले खेले नहीं है। मयंक अग्रवाल ने बीस का एवरेज है हेड टू हेड में, वेन्यू पे इकतीस का एवरेज है। और शिखर धवन का रिकॉर्ड बढ़िया है हेड टू हेड में अड़तीस का, वेन्यू पे बयालीस का। उसके बाद नीचे चलते हैं तो यहाँ पे आप देखेंगे कगिसो रबाडा आते हैं, दस मैच में दस विकेट, अर्शदीप सिंह तीन मैच में तीन विकेट, बाकी किसी का उतना खास है नहीं। राहुल चहर पहले मुंबई की टीम से ही थे इसलिए इनका हेड टू हेड और वेन्यू रिकॉर्ड नहीं है, ठीक है। आ, इसके बाद वेन्यू पे ये खेलेंगे नहीं, फर्स्ट मैच खेलेंगे। इसके अलावा कुछ भी चेंज होगा टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, वीडियो के कमेंट सेक्शन में जुड़ जाना। प्लेयर बैटल की बात करें तो दोस्तों MI batsman versus Punjab bowlers, player battle में कुछ खास है नहीं। रोहित शर्मा ने ऑलमोस्ट सबको खेला हुआ है, सबको मारा है। संदीप शर्मा की बात करें तो इन्होंने मतलब ये खेलने वाले हैं नहीं। यहाँ पे इन्होंने ओडेन स्मिथ को धोया हुआ है। हाँ, अर्शदीप से तीन गेंद में एक बार ज़रूर आउट हुए हैं, रबाडा से सोलह गेंद में एक बार ज़रूर आउट हुए हैं, लेकिन तेईस रन बनाए भी हैं, ये चीज़ मत भूलना। उसके बाद ईशान किशन अर्शदीप से एक गेंद में आउट हुए हैं, रबाडा से इन्होंने रन एक बार आउट जरूर हुए हैं, लेकिन रन देखो बत्तीस गेंद में सत्तावन रन है, ठीक है। ओडेन स्मिथ कुछ खास खेले नहीं है। सूर्य कुमार यादव, रबाडा ने इनको दो बार जरूर आउट किया है, लेकिन बयालीस रन भी इन्होंने बनाए हैं। उसके बाद संदीप शर्मा तो खेलेंगे नहीं, बाकी इन्होंने किसी के सामने विकेट नहीं दिया है और इवन ऋषि धवन यदि खेल सकते हैं तो इसलिए मैंने इनका लिख दिया है। बाकी देख सकते हैं आप लोग अपने हिसाब से। यहाँ पे पोलार्ड की बात करें तो ये कगिसो रबाडा से छत्तीस गेंद में दो बार आउट हुए हैं, अड़तालीस रन बनाए। बाकी इन्होंने अर्शदीप सिंह को नौ गेंद में बत्तीस रन धोया है, तो अच्छा खासा रन भी बनाया। बेनी हवल यदि खेलते हैं तो इन्होंने भी एक बार आउट किया हुआ है इन रबाडा को, ठीक है, सॉरी पोलार्ड को। इसके अलावा जॉनी बेयरस्टो, अब इनकी हम बात करेंगे Punjab batsman versus MI bowlers. तो यहाँ पे जॉनी बेयरस्टो को मुरुगन अश्विन ने चौबीस गेंद में एक बार आउट किया, लेकिन चौबीस रन भी बनाए इन्होंने। बाकी कुछ खास है नहीं, किसी ने आउट नहीं किया हुआ है और ना ही कुछ इतना इंपैक्ट वाला है जो हम देखें। मयंक अग्रवाल की बात करें तो इनका थोड़ा सा आप देख सकते हैं, बुमराह के सामने भयंकर स्ट्रगल है। चौदह गेंद में तीन बार विकेट दिया और छः छः ही रन बनाए हैं। बाकी इन्होंने पोलार्ड को भी एक बार विकेट दिया अपना और पंद्रह रन बनाए हैं। बाकी किसी के सामने इतनी गेंदें खेली नहीं है इन्होंने। धवन की बात करें तो इन्होंने सबको पीटा है। अब देखेंगे पोलार्ड को पीटा है चौदह गेंद में बाईस, उनादकट को छत्तीस में चौवन, मुरुगन अश्विन को पैंतीस, पच्चीस में सैंतीस, बुमराह को सतहत्तर में पचानवे एक बार विकेट दिया है। मेरेडिथ को सत्रह में बत्तीस, टाइमिल मिल्स को चार में दो, टाइमिल मिल्स के सामने ज़्यादा खेले नहीं, तो इन्होंने सबके सामने रन बनाए हैं, तो इनका तो क्या ही कहने। लिविंगस्टोन की बात करें तो इन्होंने ज़्यादा किसी के साथ खेला नहीं है, खेला है तो मिल्स के साथ। अठारह गेंद में एक बार आउट हुए हैं, उनतीस रन भी बनाया। पोलार्ड ने इनको ग्यारह गेंद में सोलह रन दिया है। बाकी कुछ खास नहीं है, जितेश शर्मा उतना ज़्यादा खेले नहीं किसी प्लेयर के सामने, ठीक है। तो प्लेयर बैटल से कुछ खास नहीं है आज, लेकिन इसके अलावा फिर भी आप देखना चाहते हो तो देख सकते हैं। अब स्मॉल लीग में आप किसे कैप्टन वाइस कैप्टन बना सकते हैं। देखो लिविंगस्टोन, ईशान किशन, शिखर धवन, मुझे ये बेस्ट लग रहे हैं क्योंकि इनके पास बॉलिंग का भी रहेगा बैकअप और इनका विकेट कीपिंग का बैकअप रहेगा और धवन का रिकॉर्ड सबसे बढ़िया है हर बॉलर के सामने मुंबई के। बाकी रोहित शर्मा और बेस्टो को अगर आप बनाना चाहो तो बना सकते हैं, उनके बल्ले से अभी तक परफॉर्मेंस नहीं निकल के आई है, बट ये लोग अच्छे बल्लेबाज है, कभी भी परफॉर्मेंस कर सकते हैं। ग्रैंड लीग में एज अ प्लेयर आप किसे ट्राई कर सकते हैं, ये चीज़ का थोड़ा सा ध्यान देना। यहाँ पे है मयंक अग्रवाल, क्योंकि इनको लोग लेंगे नहीं, काफ़ी खराब फॉर्म से जूझ रहे हैं। जितेश शर्मा लास्ट में आके हिटिंग कर सकते हैं क्योंकि एज अ हिटर ही खेलते हैं, तो ग्रैंड लीग के एक अच्छे ऑप्शन बनते हैं। पोलार्ड यदि फिर से बॉलिंग कराती करवाती है इनकी टीम तो ये एक अच्छे ऑप्शन हो सकते हैं क्योंकि हिटिंग भी कर सकते हैं। मुरुगन अश्विन रह कभी कभार ये बहुत अच्छी परफॉर्मेंस करके चले जाते हैं, लेकिन दिक्कत ये थोड़ा इनकन्सिस्टेंट रहते हैं, इसलिए जीएल पिक में। और बासिल थाम्पी उनादकट जो भी खेले और इनकी टीम डेथ में गेंदबाजी करे तो ओ, मतलब फिर इनकी टीम की पहले बॉलिंग आए तो ये लोग जो भी खेल रहा है वो डेथ में गेंदबाजी कर सकता है, तो उसको ले सकते हो। उसके बाद ओडेन स्मिथ यदि खेलते हैं तो। अब ग्रैंड लीग में आप किसे कैप्टन वाइस कैप्टन कर सकते हो, Jonny Bairstow, Mayank Agarwal, Dewald Brevis, Surya Kumar Yadav और दत्त बॉलर्स। पंजाब की तरफ से अर्शदीप रबाडा, और अगर मुंबई की तरफ पहले बॉलिंग करे तो टिमल मिल्स यदि खेलते हैं तो बुमराह और टिमल मिल्स, और टिमल मिल्स नहीं खेलेंगे तो उनादकट खेलेंगे या थाम्पी खेलेंगे, जो भी खेलेंगे वो डेथ में आ सकते हैं, तो उनको उनको कर सकते हो आप लोग, ठीक है। बाकी जो स्मॉल लीग वाले ऑप्शन है इनको भी आप ग्रैंड लीग में as a captain as a vice captain rotate कर सकते हो। दोस्तों टीम बताने से पहले मैं आपको दो चीज़ें बता दूं कि देखो आप जो हम आप वीडियो में इन्फॉर्मेशन शेयर कर रहे हैं उसके बेस पे अगर आप अपनी टीम बनाएंगे तो आपका फैंटेसी स्किल काफ़ी इंप्रूव होगा और वही चीज़ हम चाहते हैं, ना कि आपको टीम कॉपी करना सिखाते हैं। दूसरी बात, जो आप हमारी टीम देख रहे हैं उसे सिर्फ और सिर्फ इन्फॉर्मेशन के बेस पे यूज़ कीजिएगा, ना कि कॉपी करना। दूसरी बात कि यहाँ पे ड्रीम पे ये मैच काफ़ी रिस्की है क्योंकि यहाँ पे क्रेडिट का बहुत ज़्यादा इशू है और इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ यहाँ बहुत ज़्यादा रिस्की है, लक पे गेम चला जाएगा, स्किल पे नहीं रहेगा।
ठीक है, तो वो आपका रिस्क है, मैं आपको सिर्फ वार्न कर सकता हूँ। और एक चीज़, मैं यहाँ पे नहीं खेलूँगा, मैं तो माई फेब पे खेलूँगा, मैं आपको उसकी भी टीम दिखा दूंगा क्योंकि वहाँ पर अच्छा खासा हमें स्किल दिखाने का मौका मिल रहा है, यहाँ पे नहीं, यहाँ पे लक पे गेम चला जा रहा है, वो आपको समझ आ जाएगा। अभी हम बात करते हैं। देखो ईशान किशन एक बेहतरीन प्लेयर हैं, हालांकि इस सीज़न इन्होंने मैच्योरिटी दिखाई है, अपना विकेट पावर प्ले में बहुत कम दिया है, इवन दिया ही नहीं है, और विकेट कीपिंग भी कर रहे हैं तो वहाँ से भी पॉइंट्स देंगे। अटैकिंग भी खेलते हैं, टिक कर भी खेल रहे हैं अब तो संभल के खेल रहे हैं, तो उस हिसाब से देखा जाए तो एक अच्छे बैट्समैन। जॉनी बेस्टो थोड़ा सा स्पिन के अगेंस्ट स्ट्रगल करते हैं, खासकर लेग स्पिन और left arm orthodox. Left arm orthodox तो सामने कोई है नहीं, लेग स्पिनर है मुर्गन अश्विन, लेकिन मुर्गन अश्विन उस क्लास के, उस लेवल के गेंदबाज नहीं है जैसे राशिद खान हो गए, राहुल चहर हो गए, यूजी चहल हो गए। तो मुझे लगता है कि उनको खेल सकते हैं इजीली। वैसे भी उनके चौबीस गेंद पे चौबीस रन बनाया है, प्लस इनका विकेट कीपिंग बैकअप भी रहेगा, एक भरोसेमंद खिलाड़ी है, तो मैंने इनको भी लिया हुआ है। इवन आप इन दोनों को कैप्टन वाइस कैप्टन भी ट्राई कर सकते हैं। रोहित शर्मा, जैसा मैंने आपको बोला, यहाँ पे लक पे गेम चला जाएगा क्योंकि हमें कुछ प्लेयर्स के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा, तो वो चीज़ है, रोहित शर्मा के साथ मुझे कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ा है। अदरवाइज़ आपके पास क्रेडिट इशू नहीं है तो आप तिलक वर्मा की जगह रोहित शर्मा को उठा लेना। और एक चीज़ कि रोहित शर्मा का भले ही सीज़न अच्छा नहीं जा रहा हो, बट एक बड़े खिलाड़ी है, कभी भी परफॉर्मेंस दे सकते हैं। और इनका इंडिया और श्रीलंका वाले सीरीज़ में भी एक मैच में परफॉर्मेंस आया था, फोर्टी प्लस था वो भी, बाकी में इनका कुछ भी परफॉर्मेंस नहीं आया, तो रिसेंट फॉर्म तो काफ़ी ख़राब है। तो मैंने मिस तो इसलिए भी किया है कि देखो मिस मैंने इसलिए किया है कि क्रेडिट इशू है, अदरवाइज़ प्लेयर कभी भी अच्छा कर सकते हैं। धवन सबको धोया है इन्होंने, सामने वाले बॉलर्स को, कोई भी बॉलर उठा के देख लो सबको धोया है। कैप्टनसी मटेरियल भी है, कंसिस्टेंट स्कोरिंग भी कर सकते हैं। सूर्य कुमार यादव अभी इस समय मुंबई की टीम में कोई सबसे अच्छा इन्फॉर्म खिलाड़ी है तो वो सूर्य कुमार यादव एक टैलेंटेड खिलाड़ी है, मल्टी टैलेंटेड आप कह सकते हैं, जो कि हर तरफ शॉट्स मारते हैं और टेक्निकल शॉट्स मारते हैं, ठीक है। ये अपनी टीम को अकेले दम पे भी जिता सकते हैं, क्षमता है, तो मस्ट पिक की कैटेगरी में है। उसके बाद मयंक अग्रवाल, पता नहीं कप्तानी के दबाव में ऐसा खेल रहे हैं या इनका फॉर्म सच में ख़राब हो गया, अदरवाइज हैं तो बहुत अच्छे बल्लेबाज, टेक्निकल शॉट्स खेलते हैं। दूसरी बात कि ये अपनी टीम के लिए अटैकिंग भी खेलते हैं और समय होता है एंकर करने का तो एंकर करके भी खेलते हैं, बट दिक्कत ये है फॉर्म ख़राब चल रहा है बहुत ज़्यादा और क्रेडिट का भी इशू है, तो मैंने इनको छोड़ रखा है अभी। बट अगर आपके पास क्रेडिट इशू नहीं है तो आप इनको कंसिडर कर सकते हैं। तिलक वर्मा, अब दिक्कत ये कि डेवाल्ड ब्रेविस वन डाउन आ रहे हैं तो इनका जो पोजीशन है वो थ्री डाउन हो गया है, बॉलिंग के कोई चांस नहीं है, बट है तो टेक्निकल बल्लेबाज, अच्छे बल्लेबाज हैं, क्योंकि इनके पास शॉट्स खेलने की क्षमता इन्होंने 2019 वर्ल्ड कप में भी अपना जो है छाप छोड़ा था, तो अभी के लिए मैंने इनको लिया हुआ है। अगर इनकी टीम फर्स्ट बल्लेबाजी करेगी तो कंसीडर करने लायक हैं। सेकंड इनिंग में शायद उतना मौका ना मिले, बट हमारे पास कोई और ऑप्शन भी नहीं है, तो अभी के लिए मैंने इनको लिया हुआ है। नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं। फाइनल अपडेट दोस्तों हम आपको अपने टेलीग्राम चैनल पर देंगे, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के कमेंट सेक्शन में सबसे फर्स्ट कमेंट में दे दिया गया है, तो जल्दी से जाकर जुड़ जाइए। लिविंगस्टोन मस्ट है पे, क्योंकि इनकी टीम इनको एज ए ऑलराउंडर यूज़ कर रही है और ये मल्टी ऑलराउंडर हैं, क्योंकि देखो ये वैसे कंसिस्टेंसी की बात करें तो ये मतलब शॉट्स मारते हैं, इनको ये फ़र्क नहीं रहता कि मैं कितने स्कोर पे आउट हो रहा हूँ, कभी कभी इस वजह से जल्दी आउट हो जाते हैं। अदरवाइज ये मोस्ट ऑफ द टाइम सबसे अच्छे हिटर माने जाते हैं अभी, और most of the time hitter hit करके जाते हैं बल्लो गेंद को, ठीक है। और हालांकि जो इन्होंने दो बड़े स्कोर बनाए उसमें इनका बहुत जल्दी जल्दी कैच भी छूटा है, क्योंकि इसी वजह से मैंने आपको बोला ये ये देखते नहीं है कि ये आउट हो रहे हैं क्या स्कोर है, इनको बस छक्के मारने हैं और छक्के बहुत मारते हैं। तो अभी के लिए इनको लिया हुआ है। गेंदबाजी भी कर रहे हैं क्योंकि ऑफ स्पिन और लेग स्पिन दोनों डालते हैं, तो लेफ्ट हैंड और राइट हैंड के सामने कभी भी अच्छी खासी बॉलिंग डाल सकते हैं। डेट्स वाई एक मस्ट है पिक। उसके बाद डैनियल सैम्स खेलेंगे नहीं, पोलार्ड, मैंने आपको इनका गणित समझाया, यदि इनकी टीम इनको मिला के पांचवें गेंदबाज के रूप में खिला रही है और डेविड ब्रेविस को, तो फिर आप इनको लेना, क्योंकि देखो बल्ले से तो ये खास फॉर्म में है नहीं, चाहे आप इंडिया वाली सीरीज उठा के देख लो, चाहे आप स्टार्टिंग के कुछ मैच देख लो, एक मैच इन्होंने अच्छा किया था क्योंकि वो लास्ट के ओवर्स में था, अठारहवें उन्नीसवें ओवर में, और इनकी सबसे बड़ी अभी दिक्कत है ये स्पिन के सामने फंस रहे हैं, ऑलमोस्ट हर मैच में इनको स्पिन ने आउट किया। और एक चीज़ और कि कैरन पोलार्ड जो है वो जिस टाइप के हिटर माने जा रहे थे उस टाइप की हिटिंग अभी तक देखी नहीं है, एक मैच को छोड़ दे तो। अब बल्ले से थोड़ा ख़राब फॉर्म है, लेकिन गेंदबाजी से ये अगर पांचवें गेंदबाज के रूप में खेल रहे हैं तो कंसीडर कर सकते हैं, अदरवाइज हम छोड़ सकते हैं। और तब भी कंसीडर कब करना, जब खास करके फर्स्ट इनिंग में बल्लेबाजी आए, क्योंकि जब थोड़ी बल्लेबाजी से भी पॉइंट्स दे सकते हैं और सेकंड इनिंग में बॉलिंग भी कर सकते हैं। तो कंडीशन रहेगा इनके लिए। अभी के लिए तो मैंने छोड़ा हुआ है, क्रेडिट इशू भी है। ओडेन स्मिथ उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं, क्योंकि इनकी बॉलिंग से मैं आपको शुरू से बोल रहा हूँ, इनकी bowling line length most of the time खराब रहता है, लेकिन इनके पास पेस है जिसकी वजह से कभी बीट कर सकते हैं बल्लेबाजों को, प्लस हार्ड हिटर बैट्समैन है। अभी के लिए मैंने नहीं लिया है, फॉर्म उतनी अच्छी नहीं है और टीम हो सकता है बाहर कर दे, या तो ऋषि धवन या फिर बेनिया हावेल को लेके आ जाए। ऋषि धवन खेलें तो एक डिसेंट पिक रहेंगे क्योंकि डोमेस्टिकली अच्छा खेला हुआ है इन्होंने, और पांचवें गेंदबाज के रूप में खेलेंगे तब तो इनको आप ले सकते हैं, ठीक है। डेवाल्ड ब्रेविस की बात करें तो डेवाल्ड ब्रेविस एक देखो टैलेंटेड खिलाड़ी है, बेबी एबी के नाम से जाने जाते हैं, प्लस बॉलिंग भी कर सकते हैं लेग स्पिन, लेकिन लास्ट मैच में सिर्फ इसलिए दिया गया था क्योंकि टीम का अब वो हो गया था, वो हार गई थी। बट एक चीज़ है, डेवाल्ड ब्रेविस टैलेंटेड बैट्समैन है, अच्छे शॉट्स खेल सकते हैं, चारों तरफ शॉट्स खेलने की क्षमता है। अभी के लिए मैंने लिया हुआ है T twenty C S A T twenty challenge में इनको खेलते हुए भी देखा है मैंने। उसके बाद नीचे चलते हैं तो यहाँ पे जो मैंने आपको बताया था बेनी हवल यदि खेलते हैं तो हम इनके बारे में आपको बता देंगे टेलीग्राम पे, अभी बात करने का कोई फ़ायदा नहीं है। मैं आपको इन शॉर्ट बता दूं तो टी ट्वेंटी ब्लास्ट में एक अच्छे खिलाड़ी हैं, लेकिन आईपीएल खेलने का उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं है। बाकी हम बात करें तो देखो अगर खेलेंगे बेनी हवल तो हम टेलीग्राम पे इन्फॉर्म करेंगे, आ, उनके बारे में फिर बात करेंगे। Rahul Chahar wicket taking bowler, और पहले ये मुंबई इंडियंस की टीम से खेलते थे, अभी पंजाब की टीम से खेल रहे हैं। विकेट टेकिंग स्पिनर हैं और इनके पास जब तक आप मिस मत करना जब तक सेकंड इनिंग में बहुत ज़्यादा ड्यू ना हो और इनकी सेकंड इनिंग में बॉलिंग हो तभी मिस करना, अदरवाइज फर्स्ट इनिंग में लेके चल सकते हैं, सेकंड इनिंग में ड्यू नहीं है तो भी लेके चल सकते हैं क्योंकि एक विकेट टेकिंग स्पिनर है। रबाडा बुमराह, इनके बारे में ज़्यादा बात करने की ज़रूरत है नहीं, दोनों विकेट टेकिंग बॉलर हैं, दोनों के पास पेस है, यॉर्कर लेंथ बहुत अच्छी रहती है, डेथ में आते हैं, चाहे फर्स्ट इनिंग चाहे second inning, wicket taking ability है, दोनों को लेके चलिएगा। मुर्गन अश्विन एक डिफरेंशियल पिक हो सकता है, खासकर मिनी जीएल में, क्योंकि ये कभी भी गुच्छे में विकेट लेके जा सकते हैं, लेकिन कभी-कभी बीच में इनकंसिस्टेंट हो जाते हैं, जिसके वजह से मैंने नहीं कंसीडर किया हुआ है। बासिल थाम्पी उनादकट जो भी खेले आप ग्रैंड लीग में ट्राई करना, स्मॉल लीग में उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं। टिमल मिल्स खेलेंगे और इनकी टीम पहले गेंदबाजी करेगी तो हम टिमल मिल्स को लेंगे, और अगर टिमल मिल्स खेल रहे हैं और सेकंड गेंदबाजी भी कर रहे हैं तो भी मैं इनको लेके जा सकता हूँ। और सेकंड फर्स्ट गेंदबाजी तब, लेकिन मुझे अर्शदीप को लेना है, क्योंकि अगर इनकी टीम, मुंबई की टीम सेकंड बॉलिंग कर रही है तो अर्शदीप की टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी, देन अर्शदीप दत्त में आएंगे तो इंपॉर्टेंट हो जाएंगे। तब हो सकता है मैं डेवाल्ड ब्रेविस को मिस करके अपने कहीं से क्रेडिट मैनेज करके पॉइंट हाफ और टिमल मिस को ले जाऊँ, तब इंपॉर्टेंट रहेंगे ये। वैभव अरोड़ा ये उतने अच्छे ऑप्शन रहेंगे नहीं, स्टार्टिंग में ही ओवर चल डाल के चले जाते हैं, कभी कभार ये परफॉर्मेंस दे सकते हैं तो दे सकते हैं, और बाकी कोई खास प्लेयर है नहीं। तो देखो दोस्तों अभी के लिए ये टीम हो रही है जहाँ पे कप्तान मैंने बनाया लिविंगस्टोन को, वाइस कप्तान मैंने ईशान किशन को, क्योंकि ईशान किशन का बैटिंग बैकअप के सॉरी विकेट कीपिंग बैकअप रहेगा और इनका बॉलिंग बैकअप रहेगा। हालांकि देखो आपके पास थर्ड बेस्ट ऑप्शन में है शिखर धवन एंड उसके बाद जॉनी बेस्टो और रोहित शर्मा को अगर आपने लिया है तो वो ठीक है। अब यहाँ पे क्रिएट इशू की वजह से मुझे ब्रेविस और तिलक वर्मा को लेना पड़ा है, बट देखो माई फेबलन पे जहाँ पे हम खेलेंगे, मैं आपको बोल रहा हूँ इस पर साइनअप करना है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, साइनअप कर सकते हो। क्रिएट इशू नहीं है, लेस एंट्री फीस रहता है। अब यहाँ पे मैंने ले लिया है रोहित शर्मा को और कैरन पोलार्ड को, लेकिन कैरन पोलार्ड का मैंने आपको बताया यदि टीमल मिल्स खेलेंगे और उनकी टीम पहले बॉलिंग कर रही है तो उन्हीं को लेंगे, और टीमल मिल्स खेल रहे हैं और पाँचवें गेंदबाज के रूप में ये नहीं खेल रहे हैं और इनकी टीम चेज कर रही है तब मैं इनको नहीं लूँगा, टीमल मिल्स को ही लूँगा। और अर्शदीप की टीम फर्स्ट बॉलिंग करेगी तभी हम इनको लेंगे, अदरवाइज इनको नहीं लेंगे, ठीक है। तो ये चीज़ है, यहाँ पे क्रिएट इशू नहीं है, तो यहाँ पे आप लोग खेलना चाहें बेस्ट रहेगा। बाकी यहाँ पे रिस्की बहुत ज़्यादा रहेगा, मैं आपको पहले ही वार्न करके चल रहा हूँ, मैं यहाँ पे नहीं खेलूँगा, आपको खेलना है आप खेल सकते हैं, रिस्क रहेगा क्योंकि ये लक पे जाएगा, स्किप कर सकते हैं, ये स्किल पे नहीं रहेगा आपके, ठीक है। बाकी आपकी मर्जी है, मैं सिर्फ आपको समझा सकता हूँ। बाकी जो भी अपडेट होगा फाइनल मैं आपको टेलीग्राम पे दूंगा, लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और वीडियो के कमेंट सेक्शन के सबसे पहले कमेंट में दे दिया गया है, वहाँ से आप हमारे टेलीग्राम चैनल पे आ सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों ये वीडियो वॉच करने के लिए। ग्रैंड लीग का कॉम्बिनेशन हम ग्रैंड लीग के वीडियो में दिखा देंगे। थैंक यू, मिलते हैं अगले वीडियो में।